हेलो फ्रेंट्स इस वीडियो के माद्दिम से हम जानेंगे सोयाबीन के सेवन से होने वाले लाबो वन नुक्सानों के बारे में आप सब जानते होंगे सोयाबीन गुनों का खजाना है लेकिन इसके बहुत सारे गुनों के अलावा इसके कुछ नुक्सान भी है हम आपको बता दे कि सोयाबीन प्रोटीन और आईसो प्लेवोन से बर्वू डाइट होती है जिसके सेवन से हड्डियों की कमजूरी को दूर किया जा सकता है तो आई ये जानते हैं विस्तार से सोयाबीन के सेवन से होने वाले फाइदों वर नुक्सानों के बारे में हम आपको बता दे कि अगर आप उच्चरक्ते चाप से ग्रशित है तो सोयाबीन उच्चरक्ते चाप को कम करने में लाबदायक होता है महिलाओं के मातिक धर्म बंदोने से गुष्णों में दर्द पेट का बारी होना कमर में दर्द होने लगता है इस इस्तती में सोयाबीन का सेवन इस समश्चा को खतम करने के लिए लाबदायक होता है हम आपको बता दे कि सोयाबीन से बना दूज वर रोटिया गटिया रोग के दर्द को जड़ से खतम करने के लिए जानी जाती है सोयबिन के सेवन से हट्डियों को मजबूती प्रदान होती है और साथ में मान से तनाओं को कम करने के लिए सोयबिन लाबदायक होता है सोयबिन का सेवन सारलिक विठास में लाबदायक है इसके साथ सोयाबीन मिर्गी, यादास वर दिमागी कम्जूरी को भी दूर करने में साइक होता है हम आपको बता देगी मदुमे रोग्यों को सोयाबीन के सेवन से मुत्र समंदी समच्छा के रहात मिलती है तो फ्रेंडिन आईए अब जानते हैं सोयाबीन के सेवन से होने वाले नुक्सानों की पारे में दिल की बीमारी से गरशित व्ष्टी सोयाबीन का उप्योग नहीं करें या फिर कम करें सोयाबीन के अधिक सेवन से सरीर में एश्ट्रोजन की मातरब बढ़ जाती है सोयवीन के अधिक सेवन से वजन में बडोतरी होती है हम आपको बता दी की सोयवीन में टांस फेट होता है जो की हाई कोलिस्ट्रोल को बढ़ाता है यदि फ्रेंड्स आपको यह जानतरी अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक एंड शेर कर दीजेगा ओ यदि आप हमारे इस चैनल पर नए है तो हमारे इस चैनल को आप सब्सक्राइबी कर दीजेगा थेंक्यू